अब तक आपने सुना होगा कि कई बार पतनियां अगर घर में रखे हुए पैसे पतियों को गूमने के लिए ना दे तो पती बेरहमी से पतनियों की पिटाई कर देते हैं वहीं राजिस्तान में बाडवेर से एक ऐसा मामला सामने आया है ये मामला जरा उल्टा है जहां पतनी ने पती को गूमने के लिए पैसे ना दिये तो बेरहमी बीबी ने पती की ही पिटाई कर दी जी हाँ बाडवेर में एक पतनी ने अपने भाई के साथ मिलकर फौजी पती की पिटाई सिर्फ इसलिए कर दी क्योंकि उसने गूमने के लिए उसे पैसे ना दिये थे पिटाई इतनी ज़्यादा थी कि बिचारे पती के पूरे सरी पर गहरे निशान पड़ गए थे पिडित पती ने मामले को लेकर पतनी और साले समेथ छे लोगों की खिलाब थाने में केस दर्ज कराया है मामले में पुलिस जाच में जुड़ गई है यह है पूरा मामला जानकारी के मताबिक सदर थाना इलाके में रहने वाले चुना राम जाट की पतनी ने दिल्ली गूमने के लिए उससे 50,000 रुपे मांगे चुना राम ने उसे पैसे देने से इंकार कर दिया पैसे ना मिलने से नाराज पतनी ने अपने भाई को बुलाया और पती की कूरता पूर्ग पिटाई कर डाली पीडित ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करा कर बताया की ससराल पक्च के लोगों और उसकी पतनी ने लोहे के सरीये और बेल्ट से करीब 7-8 घंटे तक उसकी पिटाई की बता दे की चुना राम वर्तमान में लहलत दाक में वरकिंग है क्या है पुलिस का कहना हम आपको सुना देते हैं इस मामले को लेकर पुलिस अधिक्चक दीपक भागरु का कहना है कि सदर थाने में जवान के साथ बेरहमी से मारपीट का मामला दर्ज किया गया है पीडित का मेडिकल बोर्ड से मेडिकल करवाया गया है पुलिस मामले की च्छानवीन में जुड़ गई है आरूपी की तलास शुरू कर दी गई है अवे सकता अनुसार कारवाई की जाएगी तो दोस्तो आज कल उल्टा मामला सामने बहुत देखने को मिल रहा है अक्सर देखने को मिलता है कि कहीं पती पत्नी को पैसा नहीं देता है लेकिन आज पहली बार ऐसा वाक्य सामने आया जो हमने आपको बताया है सुनाया है दिखाया है कि पत्नी ने पती से घूमने के लिए 50,000 रुपे मांगे और पती ने इंकार कर दिया तो पती की बेरहमी से पिटाई कर दी और वो भी पती एक फोजी था इस पत्नी के बारे में आपकी क्या राय आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आपने अभी तक डिटीव न्यू चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा सजादा लाइक और सेयर करें फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए दीजिए हमें जाज़त खुदा आफिज रोसे मंद मलखान दवा खाना हर बीमारी के इलाज के लिए संपर्क करें मलखान दवा खाना हकीम अनीस जैसे कैंसर, एड़, सुगर, नामर्दी, लाल पानी, सफिद पानी, धात, दमा, पत्री, ऐलर्जी, जोडों का दर्द, गटिया बाइश, सेहत बनाने के लिए दाद, गैस, तेजाब, ऑलाद का ना होना भी इलाज किया जाता